हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड JSSC CGL का practice set number 10। इससे पहले दोस्तों हम लोग ऑलरेडी 9 सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, सारे वीडियो का हम प्लेलिस्ट बना दिए हैं। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ हम लोग आज कवर करने वाले हैं कंप्यूटर का ज्ञान को। आप सभी को पता होगा कि झारखंड JSSC CGL में टोटल कंप्यूटर से 20 प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। चलिए हम लोग जल्दी से आज का practice set का शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है दोस्तों आपके स्क्रीन पे प्रश्न क्या है, मेन्यू, मेन्यू में डैश की सूची होती है, यानी किसकी सूची होती है? तो दोस्तों मेन्यू में कमांड की सूची होती है। ऑप्शन नंबर जो है डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यूनिक्स, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है? आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम के रूप में जाना जाता है। Multi user operating system, option number D इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप लोगों के पास 10 मिनट भी समय होगा तो इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि आप लोग का जो एग्जाम का डेट है वो अनाउंस हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग के पास अभी बहुत कम समय है, इस टाइम में आप लोग को डेली practice set लगाना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो आप लोग डेली practice set लगाइए, और अगर घर पे नहीं लगा पाते हैं तो आप मेरा वीडियो देखिए, मेरा वीडियो के थ्रू भी एग्जाम से पहले तक आप लोग को हम 25-30 सेट करवा देंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी आपका काम हो जाएगा। चलिए हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न क्या है, डैश दिया हुआ है, आपकी प्रेजेंटेशन में लिखित पाठ को दर्शाता है। आपकी प्रेजेंटेशन में लिखित पाठ को दर्शाता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका सही जवाब होगा तो आउटलाइन लैब आपकी प्रेजेंटेशन में लिखित पाठ को दर्शाता है, यानी आउटलाइन टैब इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है सी ए डी निम्नलिखित के लिए लिखा जाता है। सी ए डी किसके लिए लिखा जाता है? तो दोस्तों सी ए डी जो होता है वो कंप्यूटर एडेड डिजाइन के लिए लिखा जाता है, यानी सी ए डी का फुल फॉर्म ही होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए क्या है, टेली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? टेली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? तो दोस्तों अकाउंटिंग के लिए किया जाता है, अकाउंटिंग। ऑप्शन नंबर देखिए पहला राइट आंसर हो जाएगा अकाउंटिंग। दोस्तों टेली एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, ठीक है। अगला है, डैश दिया हुआ है, आकर्षक प्रस्तुतियाँ बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। आकर्षक, आकर्षक प्रस्तुतियाँ बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों M M S power point का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर, आंसर हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है आई बी एम का पूर्ण रूप क्या है? आई बी एम का आपको फुल फॉर्म बताना है।
दोस्तों जितना भी फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर में सारा का आपको याद कर लेना है, ठीक है। एक से दो प्रश्न आपका कंप्यूटर से रहेगा ही रहेगा फुल फॉर्म, तो आप लोग सभी का फुल फॉर्म याद करना है जो भी कंप्यूटर में होता है। तो बताइए आप लोग कि आईबीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों आईबीएम का full form international business machine होता है। International business machine, option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है एपीआई का पूर्ण रूप है, यानी यहाँ पर फिर से फुल फॉर्म पूछ दिया, एपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है। तो दोस्तों एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस होता है, application program interface, option number पहला ही राइट आंसर हो जाएगा। इंटरफेस, एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस, अच्छा ऑप्शन नंबर सी वाला होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इंटर इंटरेक्शन दिया हुआ, ये नहीं होगा, एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस होगा, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन को प्रोग्रामिंग भाषा में लिखने की प्रक्रिया कहलाती है, प्रक्रिया क्या कहलाती है? तेरह दोस्तों कोडिंग कहलाती है, कोडिंग, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कंप्यूटर भाषाओं को मुख्यतः कितने भागों में बांटा जा सकता है, कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो दो ही भाग में बांट सकते हैं, दो भाग, option number A right answer हो जाएगा। एक हो जाएगा लो लेवल लैंग्वेज, दूसरा हो जाएगा हाई लेवल लैंग्वेज, दो भाग में बांट सकते हैं। अगला है अगला प्रश्न, देखिए कंपाइलर क्या है, बताना है कंपाइलर क्या है। तो यहाँ तो कंपाइलर एक सॉफ्टवेयर है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है असेंबली लैंग्वेज में प्रयुक्त ट्रांसलेटर प्रोग्राम डैश डैश कहते हैं, यानी उसे क्या कहा जाता है? तेरह दोस्तों उसे कहा जाता है असेंबलर। असेंबली लैंग्वेज में प्रयुक्त ट्रांसलेटर प्रोग्राम को असेंबलर कहा जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न है अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय भाषा, उच्च स्तरीय भाषा यानी हाई लेवल लैंग्वेज है। तेरह दोस्तों कोबोल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तर भाषा कोबोल है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कंप्यूटर प्रोग्रामर क्या करता है बताना है। तेरा दोस्तों जो कंप्यूटर प्रोग्रामर है वो कंप्यूटर के लिए सारा थिंकिंग करता है, यानी सारा चीज़ सोचता है। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में डेटाबेस मैनेजर का उदाहरण कौन सा है? डेटाबेस मैनेजर का उदाहरण कौन सा है आपको बताना है। तेरा दोस्तों इसका उदाहरण जो है वो है पैराडॉक्स। पैराडॉक्स ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे, किसी प्रोग्राम को चित्र के रूप में प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? किसी प्रोग्राम को चित्र के रूप में प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है फ्लो चार्ट। क्या कहलाता है? Flow chart. Option number जो है पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों फ्लो चार्ट। अगला है फोर्ट्रान को क्या कहते हैं? फोर्ट्रान को क्या कहते हैं? दोस्तों फोर्ट्रान जो है वो फार्मूला ट्रांसलेटर होता है ना। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। फोर्ट्रान फार्मूला ट्रांसलेटर को कहते हैं। अगला है, अगला प्रश्न देखिए 148 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी एक कंप्यूटर भाषा नहीं है? कौन सी एक कंप्यूटर भाषा नहीं है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर विंडोज 98 जो कोई कंप्यूटर भाषा नहीं है। ठीक है, विंडोज 98 एक कंप्यूटर भाषा नहीं है, जबकि जो भी जो यहाँ पर दिया हुआ है ये सब तीनों C plus plus, Pascal, Fortran ये कंप्यूटर भाषा है। इसका right answer option number A वाला हो जाएगा। ठीक है, अब देख रहे हैं विंडोज, विंडोज 98 जो देख रहे हैं ये प्रचलन तंत्र यानी ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित ग्राफिक्स यूजर इंटरफेस है। ठीक है, ये ग्राफिक्स, ग्राफिक्स यूजर इंटरफेस है, ये कंप्यूटर भाषा नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है देखिए पास्कल क्या है, बताना है पास्कल क्या है। तो दोस्तों जो पास्कल एक कंप्यूटर भाषा है। ठीक है, पास्कल क्या है? कंप्यूटर भाषा है। ऑप्शन नंबर जो है पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पास्कल। यह एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा यानी हाई लेवल लैंग्वेज है। अगला है सी प्रोग्राम में निम्नलिखित में से किसका मतलब बराबर नहीं होता है? किसका मतलब बराबर नहीं होता है? तो इस क्वेश्चन का right answer option number C वाला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि ये प्रैक्टिस सेट आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर मेरा द्वारा पढ़ाया गया वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इससे हमें वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, और दोस्तों आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा कि आप लोग को किस किस टॉपिक से वीडियो चाहिए, किस प्रकार से वीडियो चाहिए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।